Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग जीके के कुछ ऐसे क्वेश्चन देखेंगे जो कि प्रीवियस ईयर में अटल बिहारी वाजपेयी बीएससी नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए थे, और ये क्वेश्चन उसी से रिलेटेड और कुछ क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के मैंने उठाए हैं जो कि 2024 के लिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, 2024 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिए और देखिए क्वेश्चन का लेवल आपको कैसा दिया जा रहा है। तो बिना कुछ देरी किए चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। हमारा पहला क्वेश्चन है कि इन which field, किस फील्ड में Oscar award are distributed, Oscar award दिया जाता है। तो किस फील्ड में ऑस्कर अवार्ड दिया जाता है? तो ऑस्कर अवार्ड दिया जाता है सिनेमा के क्षेत्र में। तो देखिए क्वेश्चन का आप पहले ही देख लीजिए क्वेश्चन कैसे पूछा जा रहा है। कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएंगे कि जो मतलब अभी हाल ही के करंट अफेयर से रिलेटेड हों। तो इसी तरह एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि अभी, अभी हाल ही में भारत की किस फिल्म को ऑस्कर अवार्ड मिला। तो भारत के जो है R R R, R R R को ऑस्कर अवार्ड मिला। किस लिए ऑस्कर अवार्ड मिला ये भी पूछ सकता है कि आर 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 को ऑस्कर अवार्ड किस लिए मिला। तो एक नाटू नाटू गीत था, नाटू नाटू गीत था, उसके लिए मिला। उसके बाद इसके नायक, जो नायक की भूमिका निभाए थे वो कौन से हैं, तो ये सब चीज़ें पूछी जा सकती हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड में है, देखिए question number second, which is the world largest desert. तो विश्व का सबसे बड़ा डेजर्ट मतलब रेगिस्तान, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है। आप लोग बोल रहे थे कि सर इंग्लिश में लाइए, इंग्लिश में लाइए, इंग्लिश में पेपर होगा। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन करवाऊंगा आपको अच्छे अच्छे कि आप लोग कहेंगे कि हाँ वास्तव में क्वेश्चन बहुत अच्छे कराए जा रहे हैं। तो देखिए सेकंड में, which is the world world largest desert, तो विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? सहारा डेजर्ट। आप सुने होंगे सहारा डेजर्ट, जो कि अफ्रीका में है, अफ्रीका का ये है, अफ्रीका में है। अब आप लोग कमेंट करके ये ज़रूर बताइए कि अफ्रीका में है। आप लोग कमेंट करके बताइए कि इंडिया का लार्जेस्ट डेजर्ट कौन सा है और कहाँ पर लोकेटेड है इंडिया का। ये आप लोगों को कमेंट करना अनिवार्य है क्योंकि इंडिया के भौगोलिक क्षेत्र से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड थर्ड देखिए पूछ रहा है कि the temperature increased rapidly above, the temperature increase rapidly increases rapidly above, तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहते हैं ionosphere. Temperature increase rapidly above, उसको लोनोस्फीयर कहते हैं। तो ये देखिए क्वेश्चन के कैसे लेवल है। अब देखिए fourth number question, fourth number में क्वेश्चन में कह रहा है what is the national fruit of India. तो ये सभी लोगों को पता ही है, What is the national fruit of India? तो नेशनल फ्रूट इंडिया का मैंगो है। अब देखिए क्वेश्चन फाइव, क्वेश्चन फाइव में कह रहा है typhoid fever is caused by, typhoid fever किसके द्वारा होता है? ये काफ़ी लोगों को पता है। चलिए पाँच सेकंड का टाइम है, आप लोग कमेंट करके बताइए कि टाइफाइड फीवर किसके कारण होता है। पाँच सेकंड का टाइम है, टाइफाइड फीवर किसके कारण होता है? तो मैं आपको बता रहा हूँ टाइफाइड फीवर जो है बैक्टीरिया के कारण होता है, और बैक्टीरिया जो होता है उस बैक्टीरिया का नाम है Salmonella typhi, Salmonella, Salmonella, Salmonella typhi, typhi, Salmonella typhi के द्वारा होता है टाइफाइड। उसके बाद माइक्रॉन इज इक्वल टू, जो माइक्रॉन होते हैं वो किसके बराबर होते हैं? माइक्रॉन जो कुछ पार्टिकल होते हैं, बोला जाता है कि ये पार्टिकल इतने माइक्रॉन का है। माइक्रॉन जो होते हैं समझ लीजिए वो होते हैं ten the power six metre के बराबर होते हैं micron, ten the power six metre के बराबर माइक्रॉन होते हैं, इतने छोटे पार्टिकल होते हैं माइक्रॉन। तो ये सब क्वेश्चन समझ लीजिए पूछे गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको स्किप बिल्कुल नहीं करना है, लास्ट तक वीडियो देखना है। उसके बाद देखिए पूछा जा रहा है which one, देखिए क्वेश्चन है which one of the constitutional amendment have establish Panchayati Raj institution. तो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था जो कि इस्टेब्लिश किए पंचायती राज? वो सेवेंटी थर्ड था। देखिए सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट था, अमेंडमेंट एक्ट था जिसके अंतर्गत पंचायती राज को लाया गया। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है question number eight, sodium carbonate is commonly known as. Sodium carbonate को साधारणतः किसके नाम से जाना जाता है? आप लोग को इसका जो है मालूम होगा कि सोडियम कार्बोनेट को वॉशिंग सोडा के नाम से जाना जाता है। और सोडियम कार्बोनेट का फार्मूला क्या है, इसका फार्मूला क्या है, ये आप लोगों को कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताना है। और हाँ, अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करिए। देखिए ninth number question, when a bond is formed between, देखिए बोल रहा है when a bond formed between two atoms, जब दो एटम्स के बीच बॉन्ड बनते हैं the energy of the system will, तो एनर्जी जो है डिक्रीज होती है, एनर्जी डिक्रीज होती है, लो होती है एनर्जी। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर दस, water has maximum density, water की जो डेंसिटी है वो कितने टेम्परेचर पर मैक्सिमम होती है? तो आप लोग जान लीजिए वाटर की जो डेंसिटी है वो चार डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम होती है। चार डिग्री सेल्सियस पर वाटर की डेंसिटी मैक्सिमम होती है, चार डिग्री सेल्सियस पर वाटर की डेंसिटी मैक्सिमम होती है।
उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन में बोल रहा है नेप टाइड्स आर, जो नेप टाइड्स हैं आर वो बीक टाइड्स हैं, नेप टाइड्स आर बीक टाइड्स। ये देखिए नेप टाइड्स आर वो बीक टाइड्स होते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देखिए, the ocean with the largest surface area, मतलब जो ओशियन है, महासागर है, लार्जेस्ट सरफेस एरिया इसका कहाँ है? वो है पैसिफिक ओशियन। पैसिफिक ओशियन में सबसे लार्जेस्ट इसका सरफेस एरिया है, ओशियन का सबसे largest surface area Pacific Ocean में है। उसके बाद देखिए telephone was invented by, telephone phone की खोज किसने की थी? टेलीफोन की खोज किसने की थी? वो थे Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell ने टेलीफोन की खोज की थी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, which country host, which country host the Asian Games first, तो किस कंट्री ने सबसे पहले एशियन गेम्स को होस्ट किया था? तो इसका था इंडिया ने होस्ट किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, who is the real founder of Jainism in India, जो जैन धर्म है उसके जो रियल फाउंडर हैं वो कौन थे? वो ऋषभ देव थे। ऋषभ देव थे उसके जैन धर्म के जो संस्थापक थे वो ऋषभ देव थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, who complete the tales of the Panchatantra, देखिए पंचतंत्र का जो है ये देखिए, who complete the tales of the Panchatantra, तो थे विष्णु शर्मा। विष्णु शर्मा थे जो पंचतंत्र के लिए जाने जाते हैं, विष्णु शर्मा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए आप, caves were built during the period of, तो अजंता केव्स, जो केव्स मतलब होता है गुफा, ये होती है गुफा, केव्स मतलब गुफा होती है। तो पूछ रहा है कि अजंता की जो गुफाएं थी were build during the period of, किसके शासनकाल में, ये पीरियड का मतलब यहाँ पर शासनकाल होगा, पीरियड का मतलब यहाँ पर शासनकाल होगा, किसके शासन के काल के दौरान जो है अजंता की गुफाएं बनाई गई थी? तो वो गुप्त शासनकाल के दौरान, गुप्त शासनकाल के दौरान अजंता की गुफाएं बनाई गई थी। मैं आपको बता दूं कि अगली बार जैसे मैंने 2023 में मैंने एंट्रेंस एग्जाम दिया है, तो दो हज़ार तेईस मैं दिया था, 2023 में दिया था, तो उसमें एक क्वेश्चन आया था कि जो इसके लिए क्या कहते हैं, एक मिनट बता रहा हूँ, ये सेना में जो वीर, वीर होते हैं, जो कोई अच्छा कार्य करते हैं या साहस का कार्य करते हैं, तो उनको कौन सा अवार्ड दिया जाता है, तो वो कौन सा अवार्ड है यदि आप लोगों को मालूम है तो कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है who was the painter of the famous painting called called Bharat Mata? Who was the painter of the famous painting called Bharat Mata? तो ये भारत माता के जो पेंटर थे वो कौन थे? वो थे, देखिए इसका आंसर देखिए, इसका आंसर है अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर। तो अवनींद्रनाथ टैगोर नहीं होगा इसका, शायद इसका होगा, ये गलत प्रिंटिंग हो गया होगा, हो सकता है इसका रविंद्रनाथ टैगोर हो, रविंद्रनाथ टैगोर होगा। तो देखिए आप लोग बताइएगा ये क्वेश्चन सही है कि नहीं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसका मुझे मालूम है रविंद्रनाथ टैगोर ही होगा, अवनींद्रनाथ टैगोर नहीं होगा इसका, हाँ इसका रविंद्रनाथ टैगोर होगा। तो आप लोग इस पर ध्यान ना दीजिएगा, इसका मैं आपको सही बता रहा हूँ, इसका होगा रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर होगा इसका, तो इसका रविंद्रनाथ टैगोर होगा। अब देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है what is the capacity capital city of French, French, France की जो कैपिटल सिटी है वो क्या है? फ्रांस की राजधानी तो वो पेरिस है, फ्रांस की राजधानी पेरिस है। तो ये सब चीज़ें बहुत आवश्यक हैं। आप इसी जगह बता दीजिए, जैसे फ्रांस की राजधानी पेरिस है तो उसी तरह उसका क्या कहते हैं, न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है, न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है, न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है, तो आप लोग ज़रूर बताइएगा न्यूजीलैंड की राजधानी। उसके बाद देखिए who wrote the novel to kill a mocking mockingbird, to kill a mockingbird, who wrote the novel. Novel मतलब होता है कि आप एक तरह से समझ लीजिए कहानी कह सकते हैं या कविता कह सकते हैं। किसने लिखा था टू किल मोकिंग बर्ड? तो वो थे हार्पर ली, हार्पर ली के द्वारा लिखा गया है, हार्पर ली के द्वारा। अब देखिए question number twenty one, question number twenty one में पूछ रहा है what is the largest planet in our solar system. हमारे सोलर सिस्टम का लार्जेस्ट प्लेनेट क्या है, कौन सा है? तो है जुपिटर। जुपिटर हमारे सोलर सिस्टम का लार्जेस्ट प्लेनेट है। Jupiter is the largest planet in our solar system. तो अब देखिए question number twenty two, who painted the famous art work the Mona Lisa. आप इसके बारे में ज़रूर सुने होंगे, मोनालिसा जो कि बहुत फेमस पेंटिंग है और इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है। मोनालिसा की पेंटिंग किसने की थी? तो थे देखिए लियोनार्डो दा विंची थे, लियोनार्डो दा विंची। तो इन्हीं इन्होंने ही उसको पेंटिंग किया था, जो कि मोनालिसा की पेंटिंग है, इन्हीं के द्वारा पेंटिंग की गई थी, लियोनार्डो दा विंची के द्वारा। उसके बाद देखिए what is the highest mountain in the world, highest mountain in the world कौन सा है? What is the highest mountain in the world, तो वो माउंट एवरेस्ट है। और ये कहाँ पर सिचुएटेड है, ये कहाँ पर है? ये है नेपाल में, ये नेपाल में है, highest mountain in the world Nepal. और इसकी पीक की जो चोटी है, इसकी जो चोटी है उसकी ऊंचाई क्या है, ऊंचाई कितनी है इसकी, जो इसका टॉप है उसकी ऊंचाई क्या है, आप लोग कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसकी ऊंचाई क्या है, माउंट इस माउंटेन एवरेस्ट की ऊंचाई क्या है।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 24, देखिए who is the current president of United State of America. तो अभी हाल में, हाल ही के दिनों के जो प्रेसिडेंट, अ, राष्ट्रपति हैं अमेरिका के, यूएसए के, you, United State of America मतलब यूएसए, यूएसए के जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन हैं? तो जो बाइडेन हैं। जो बाइडेन के पहले कौन थे? काफ़ी लोगों को पता होगा, यदि पता है तो कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइए। उसके बाद देखिए, अ, ट्वेंटी, अ, मैं आपको बता दूं, इस जो बाइडेन के बाद जो हैं उनका मैं नहीं बताऊंगा, उनका आप लोग को बताना है। उसके बाद उनके पहले जो थे, जो बाइडेन के पहले जो थे उनका आप लोगों को बताना है, और जो बाइडेन के बाद मतलब उनसे भी पहले जो थे वो थे, वो बता रहा हूँ मैं, उनसे पहले थे Barack Obama ji. Barack Obama ji थे। तो बराक ओबामा जी के बाद कौन थे? उनके बाद कोई हुआ है, फिर उसके बाद ये जो बाइडेन जी हैं। तो अब अगला क्वेश्चन देखिए, which is the smallest continent by land area. तो स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट कौन सा है by land area, land area के द्वारा। कॉन्टिनेंट होता है महाद्वीप, तो स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट ऑस्ट्रेलिया है, और लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट जो है, लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट वो है, इसमें लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट में अपना इंडिया भी आता है, अपना इंडिया भी आता है लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट में। तो यदि आप लोगों को मालूम है लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट कौन सा है तो आप लोग बताइए। चलिए मैं बता दे रहा हूँ, लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट जो है वो एशिया है, एशिया है लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट। उसके बाद देखिए अगला, who discovered penicillin. Penicillin की खोज किसने की थी? तो वो थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। पेनिसिलिन की खोज किससे की थी? पेनिसिलियम नोटेटम से, पेनिसिलियम, पेनिसिलियम नोटेटम से, पेनिसिलियम नोटेटम से पेनिसिलिन की खोज की थी, जो कि एक कवक है, कवक के द्वारा हुई थी। देखिए, which famous, uh, psychiatrist develop the theory of relativity. Which famous physicist develop the theory of relativity. तो फिजिसिस्ट मतलब जो कि भौतिकी के कौन से ऐसे फेमस हैं, पर्सनालिटी हैं जिन्होंने डेवलप किया था थियरी ऑफ रिलेटिविटी, रिलेटिविटी की थियरी को, द थियरी ऑफ रिलेटिविटी। तो थे अल्बर्ट आइंस्टीन। अल्बर्ट आइंस्टीन ने एक इक्वेशन दिया था, ई बराबर एम सी स्क्वायर, तो अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा दिया गया था। उसके बाद देखिए अगला question, what is the national animal of India. तो भारत का नेशनल एनिमल क्या है वो आप लोगों को पता है, बंगाल टाइगर। देखिए हम लोग इसको देखिए नेशनल एनिमल को बाघ कहा जाता है, बाघ तो समझ लीजिए बंगाल टाइगर ही है, बाघ चीता ये सब। तो अभी देखिए बाघ ये, अ, जो टाइगर प्रोजेक्ट इंडिया में चलाया गया था, टाइगर प्रोजेक्ट, टाइगर प्रोजेक्ट इंडिया में चलाया गया था, इसके जो वो संख्या घट रही थी उसके लिए, तो कब चलाया गया था ये आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए। देखिए मैं इसलिए बोलता हूँ आप लोग हर चीज़ कमेंट करिए। देखिए जैसे मैं आपको क्वेश्चन बोला, आप कमेंट करके बताइए ये जो टाइगर प्रोजेक्ट चलाया गया था कब चलाया गया था। अगर आपको मालूम है आप कमेंट करेंगे, आपको नहीं मालूम है आप गूगल करेंगे, आप गूगल करेंगे आपको ये भी मालूम हो जाएगा कब चलाया गया था, कौन सरकार था उस समय, मतलब प्रधानमंत्री कौन थे, कहाँ से चलाई गई थी, तो ये सब चीज़ें आपको मालूम हो जाएंगी। उसके बाद देखिए, ये देखिए फिर से क्वेश्चन रिपीट हो गया है, what is the world largest ocean, तो ये पैसिफिक ओशियन है, ये तो मालूम है। Who was the first person to walk on the moon, तो मून पर पहला व्यक्ति कौन सा था जिन्होंने जो मून पर टहले थे, मून पर चले थे, तो आपको मालूम है नील आर्मस्ट्रांग। नील आर्मस्ट्रांग पहला व्यक्ति तो सबको मालूम होता है। सेकंड व्यक्ति कौन थे आपको मालूम है? सेकंड व्यक्ति कौन थे जो मून पर चले थे? और भारत की तरफ से मैं आप चलिए आपको सेकंड व्यक्ति को बताना है। भारत की तरफ से जो सबसे पहले अंतरिक्ष में गए थे वो थे राकेश शर्मा जी। राकेश शर्मा जी, राकेश शर्मा जी थे। उस समय इंदिरा गांधी जी प्रधानमंत्री थी। तो अगला क्वेश्चन देखिए, which planet is our solar system is known as the red planet. Red planet के नाम से मार्स, मार्स प्लेनेट को रेड प्लेनेट के नाम से जाना जाता है। What is the capital city of Japan? Japan की कैपिटल सिटी क्या है? टोक्यो है। देखिए कुछ आप लोगों को बता दे रहा हूँ, जैसे अपने करीबी देशों के, बांग्लादेश की, बांग्लादेश की कैपिटल सिटी जो है, बांग्लादेश की कैपिटल सिटी ढाका है। उसके बाद पाकिस्तान का, पाकिस्तान का क्या है ये आप लोगों को बताना है। उसके बाद नेपाल का क्या है? नेपाल का काठमांडू है, नेपाल का काठमांडू है। अफगानिस्तान का काबुल है, शायद अफगानिस्तान का काबुल है। उसके बाद श्रीलंका का क्या है, ये सब चीज़ें आप लोग करीब दस कैपिटल, दस सिटी और उनके कैपिटल थोड़ा देख लीजिएगा, नहीं तो एक क्वेश्चन एक वीडियो में मैं आपको सभी करीब पचास मतलब देश के और उनके कैपिटल के बारे में आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। तो देखिए अगला question, who invented the telephone, ये हो चुका है Alexander Graham Bell. What is the largest river in the world, तो जो लार्जेस्ट रिवर है वर्ल्ड में वो कौन सी है? वो है Nile river. Nile river largest river in the world. तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए thirty five, who is the current prime minister of the United Kingdom. तो देखिए अभी हम लोगों ने पढ़ा जो करंट प्रेसिडेंट कौन थे, जो बाइडेन जी थे, करंट प्रेसिडेंट जो बाइडेन। उसके बाद अब देख पूछ रहा है current prime minister, current prime minister कौन से हैं, तो हैं बोरिस जॉनसन। बोरिस जॉनसन जो है करंट प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को नोट करना है। तो और आप लोगों को कुछ देश के प्राइम मिनिस्टर के बारे में बता दूं, जैसे रसिया के, नहीं प्राइम मिनिस्टर क्या आप लोगों को प्रेसिडेंट के बारे में बता रहा हूँ। रसिया के president, Russia के जो हैं पुतिन हैं। उसके बाद यूक्रेन के, यूक्रेन के एक, एक मिनट, यूक्रेन के बता रहा हूँ आपको, यूक्रेन के, यूक्रेन के जेलेंस्की हैं, जेलेंस्की हैं, जेलेंस्की हैं यूक्रेन के। उसके बाद आपको बता दे रहा हूँ बांग्लादेश का, बांग्लादेश के हैं, अ, वो एक मिनट, बांग्लादेश की, बांग्लादेश की शेख हसीना है, शेख हसीना है बांग्लादेश की। उसके बाद इसी तरह आप देख लीजिएगा कुछ देश के। तो और देखिए, who is the current prime minister of United Kingdom, Boris Johnson, ये thirty four five number repeat हो गया है। उसके बाद थर्टी सिक्स नंबर देखिए, देखिए ये सब चीज़ें बनाने में काफ़ी टाइम लगता है, तो इसी तरह कुछ क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं, कुछ चीज़ें पढ़ने में गलती हो जाती है, तो इन सभी चीज़ों पर विशेष ध्यान न दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करना अनिवार्य है। तो देखिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है, which is the largest country in the world by land area. तो लार्जेस्ट कंट्री कौन सी है? रसिया है। रसिया इंडिया की लगभग सेवन्थ जो है, सेवन्थ टाइम बड़ी है रसिया इंडिया से। Who was the, अब आप लोग देखिए जैसे ये रसिया सबसे बड़ी कंट्री है, तो सेकंड नंबर पर कौन सा है? सेवन्थ नंबर पर अपना इंडिया है, तो सेकंड नंबर पर कौन सा है ये आप लोगों को बताना है, अनिवार्य है, कमेंट करके ज़रूर बताना है। उसके बाद देखिए, who was the first women to win a Nobel prize. तो पहली महिला कौन सी थी जिन्होंने नोबेल प्राइज़ जीता है? तो थी मैरी क्यूरी थी, मैरी क्यूरी थी जो नोबेल प्राइज़ जीती हैं। अब देखिए thirty eight number, what is the capital city of Canada. Canada की राजधानी क्या है? ओटावा, ओटावा जो कनाडा की राजधानी है। Who invented the light bulb, light bulb की खोज किसने की थी? वो थे Thomas Edison. Thomas Alva Edison इनका पूरा नाम है। थॉमस एडिसन ने लाइट बल्ब की खोज की थी। उसके बाद देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन, तो देखिए आपको एक एक वीडियो में चालीस चालीस क्वेश्चन इतने टॉप टॉप के क्वेश्चन करवाए जाएंगे, एकदम टॉप टॉप फोर्टी क्वेश्चन मैं आपको समझ लीजिए चालीस क्वेश्चन यदि मैं आपको एक वीडियो के माध्यम से करवा रहा हूँ। अगर मैं आपको समझ लीजिए अभी इतना टाइम है, अगर मैं आपको बीस वीडियो, बीस वीडियो भी करवा दिए तो समझ लीजिए दस वीडियो में चार सौ बीस वीडियो का मतलब आठ सौ, आठ सौ क्वेश्चन से समझ लीजिए बाहर कोई कहीं नहीं जाए, कहीं से नहीं पूछा जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखिए, which is the largest desert in the world, Sahara desert, ये तो हो गया है। तो आप लोग ये ज़रूर बताइएगा कि दूसरा लार्जेस्ट डेजर्ट कौन सा है। उसके बाद चलिए एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को होमवर्क के रूप में दे रहा हूँ, the largest, largest, the largest district in UP and the largest district in India. ये दो चीज़ें आप लोगों को कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताना है। आप लोगों को कमेंट में कमेंट करके ब-, ज़रूर बताना है। और जो ये लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट इन इंडिया है ये कौन सा है, किस स्टेट में है, तो ये सभी चीज़ें आप लोगों को बताना है। और जितनी चीज़ें कमेंट करने के लिए बोली गई हैं कृपया कमेंट करके ज़रूर बताइए। और किस चीज़ से रिलेटेड वीडियो ज़्यादा बनाई जाए, किससे रिलेटेड जो है वीडियो ज़्यादा बनाई जाए। देखिए आप लोग जो मुझे सजेस्ट करेंगे मैं उसी चीज़ से रिलेटेड वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि आप लोगों के लिए ही मैं वीडियो बना रहा हूं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो के साथ तथा चैनल के साथ हमेशा जुड़े रहिए। धन्यवाद।